नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश समान ग्यान का सेट नमबर दो और इसमें 20 प्रशन मिलेंगे और आपको जो है जो भी चीजे बताई जाएगी वो आपको मानचितर से बताई जाएगी ठीक है तो ध्यान से देखिएगा मानचितर से काफी important है और सभी प्रतियों की परिच्छाओं के लिए important होगा इसमें क्या-क्या question पूछे जाएगे और सब मैप से पताई जाएगे ये दोस्तो जो है भौतिक विन्यास यूपी का और जलवायू और मिर्दा ठीक है देखिए सबसे पहला नमबर जो question आपका बुंदेल खंड आर्थिक छेत्र में जनपदों की संख्या तो इसमें जनपद दोस्तो जो है यूपी का पूछा जा रहा है तो यूपी के जो बुंदेल खंड में जो जनपदों की संख्या है वो है साथ साथ संख्या है UP का और तेरा जनपद हैं किसके MP के इसमें तीन संभाग है MP वाले में UP में दो संभाग है एक का नाम है जहासी दूसरे का नाम है चित्रकूट जहासी वाले में तीन है चित्रकूट वाले में चार है तो जहासी वाले में जो है एक तस्वयम आपका जहासी हो जाएगा उसके बाद आपका ललितपूर और आपका एक हो जाएगा जालोन क्या हो जाएगा ठीक है चित्रकुट वाले में एक तो आपका चित्रकुट हो जाएगा एक हो जाएगा बांदा इसका मुख्याले बांदा भी है ठीक है और हमीरपुर महोबा एक हमीरपुर हो जाएगा एक महोबा हो जाएगा ठीक है तो यह साथ है इंपोर्टन चीज़ यह है कि MP और UP का मिला करके है तो MP के 13 है और UP के 7 है तीन संभाग MP में है दो संभाग UP में है बहुत इप आपको बता रहे हैं UP PCS लेबल का जिसे की एक्जाम में आए तो आप कर ल आद कल्प की प्राचिंतम शैलों से निर्मित है कौन सा छेतर है जो आद कल्प का प्राचिंतम शैल है इससे निर्मित है तो यह दोस्तों बुंदेल खंड खंड चेतर जो है यह क्या है आद कल्प का प्राचिंतम जो शैल है उससे दोस्तों यह निर्मित है अगर बात करें बहुत ही important point तो जानते हैं MP और UP मिला करके हैं तो मैंने आपको बता है 13 संभाग MP का है और जो है इसमें आपका जो एक जहांसी बताया एक जहांसी बताया और एक दोस्तों आपको कौन से बताया चित्रकूट बताया अच्छा इसमें important यह कि बुंदेल खंड का पुराना नाम प्राचीनतम नाम आता है और अधिकतर लोग नहीं कर पाते हैं याद दखेगा जे जाक भुक्ती बहुत ही important question है आएगा तो अधिकतर लोग नहीं कर पाते हैं याद दखेगा जे जाक भुक्ती next देखिए निमने लिखीत में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है यानि कोई इसमें से गलत है ध्यान दीजिए यहाँ पर जो उतरदेश का जनपत दिया है इधर दोस्तो आधिकतम या निउन्तम छेतर दिया है तो मैंने आपको पताया था कि दोस्तो जो है लकिमपुर खीरी हाँस का वरकीमी में तो यही है देखिए यह बिल्कुल ठीक मिला हुआ है लकिमपुर खीरी अधिकतम भगालिक छेतर नेक्स देखिए सोन भद्र अधिकतम वन अच्छादिक जो है यह वन अच्छादिक है या फिर पढ़ लिजे वह लगभग वही जो है मीन्स देता है त सीतापुर जो है भगौलिक छेतर के साब से यह नि मुन्तम है यहाँ पर छोड़ा सा गडबर हो गया है तो यही आपका गडबर है भी अगर बात करें ही नि में च्छादिक छेतर भी संट रविदास नगर ही और ऑधिकतम फ्रय जो है घंपरिक जो छेतर दिया हुआ तो इ उत्तर प्रदेश के किस सहर को पुर्व का ग्रास के नाम से जाना जाता है। एक कान्य कुपज ब्रामध मूल रूप से जो थे वो यही के रहने वाले थे। और भी कोई सुगंदीत पदा था जाएगा तो आपको कन्योज याद रखिएगा। अगर बात करेंगे वर्तमान में दोस्तों जो है ये इत्र के व्यवशाय के लिए तंबाकू के व्यवपार के लिए जो है क्या है मशहूर है कन्योज। कन्योजी भासा वहाँ बोला जाता है नेक्स्ट बात करेंगे कन्योजी कुछ नहीं है औधी कन्योजी ये सब भोजपुरी से मिलते हैं भोजपुरी की तरही हैं। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला बुंदेल खंड का जो है बुंदेल खंड छेतर का हिस्सा है तो बुंदेल खंड छेतर के जो हिस्से हैं इनमें से चंदौली अगर आप मैप देखें मैप पे आ जाते हैं देखिए बुंदे पर जो पुछा कहता कि कितने जो हैं कौन-कौन से जिले हैं कभी-कभी पुछता कौन से जिले नहीं है तो यह आपका UP है UP को अगर आप देखते हैं ध्यान से तो यह कैसा है यह लगभग अगर देखे तो यहाथी की सूड हो गई जो सहारानपूर है 100 से सूड है 100 से सहारानप देखिए तो इधर उतसे लेकर के यहां तक जो है क्या है यह MP से जुड़ा हुआ है अच्छा बुंदेल खंड जो छेटर की बात आती है बार बार कोशन पुछा जाता है तो यहां चित्रकूट से लेकर के ठीक है एक संभाग चित्रकूट है और एक जो है आपका जहांसी है जहांसी में जहांसी है जालाओन और ललितपूर है यानि तीन यह है जिले और उसके बाद चित्रकूट में चार है एक दो चित्रकूट है बांदा है हमीरपूर है महोबा है तो चार यह तीन और चार यानि दो संभाग है तो तीन और चार एक साथ हो जाएगा तो साथ आप पुछा गया है तो देखिए आपका महोबा जो है वो आपका हिस्सा है अगर बात करेंगे चंदावली तो वो इधर आ जाता है नीचे बिहार के साथ जो ऐसे आपके जो बनते ना गाजीपूर चंदावली बलियां इधर टांग के पास मतलब इधर जो सोन भद्र है बना दे मिलता एकदम बनाने तो नहीं आता है यहां से आपका लगभग एसे ललितपूर घूम करके यहां से लटका हुआ जैसे ललितपूर है और ऐसे आपका सूर की तरह यहां पर सहारन पुद्मान जो है इधर जो है यह बात हो रही है आपकी चंदावली के तो यह तो होगा नह तो मैंने आपको पता है कि MP और यूपी का जो है तो इसमें महोबा आपका राइट एञसर हो जाएगा नंगा परवत जो है इसको याद दखेता हो जो लोग तपसे-पसे कते हैं पहाड पर जाते हैं तो पहाड के जाएगे तो कम कपड़े पहंते भी है तो नंगा परवत आप जम्मू कस्मीर हो जाएगा ठीक है और नंदा देवी जो ही कहा है उतरा खण में है और कंचंजंगा जो है सिक्किम में है तो बहुत ही असान है यानि कि जो राइड एंसर होगा वो A का जो होना चाहिए वो A कही होना चाहिए A का एक देखेंगे यह दोनों ऑप्षन में है यह दोनों कट गया नंदा देवी यानि B का जो होना चीए तीन होना चीए तो B का तीन यानि option बी राइडेंसर जाएगा और कंचन जाएगा आपका सिक्किम यानि बिल्कुल option बी आपका राइडेंसर हो जाएगा नेक्स देख लिजे की से सहर को अभी तक रास्तिय राजधानी छेतर यानि NCR की बात हो रही है में सम्मिलित नहीं किया गया है तो मैंने आपको बात बताया तो यहाँ पर जिंद देखिए है कौन नहीं किया गया यह बताया जा रहा है तो इसमें से जो अली गड़ है दोस्तो इसको जो है सम्मिलित नहीं किया गया है तो C इसका रेट इंसर हो जाएगा वैसे कुछ सून लीजे क्या क्या चीज़े है तो यहाँ पर जो रास्टीय राजधानी छित्र है इसमें दोस्तों जो है अगर बात के जाए UP के तो UP के दोस्तों जो है आठ जीले हैं इसमें आप नाम यहाँ पर आठ लिख दे रहा हूँ नाम आप लिख लिजे एक आपका है गाजियाबाद क्या है गाजियाबाद है ठीक है उसके बाद गौतम बुधनगर है क्या है गौतम बुधनगर है उसके बाद बुलंद सहर है उसके बाद आपका मेरट है मेरट है बागपत है और हापुड है अभी मैं लेकर आओंगा मैप तो उसमें आप दिखेंगे मुझफर नगर और शामली है कौन सा? एक तो मुझफर नगर है और शामली है ये जो है ये आपके एक, दो, तीन, चार आपके आठ, यानि आठ जो है यूपी के है ठीक है हरियाना के भी कुछ है हरियाना के जिसमें आपका जिन्द करनाल ठीक है उसके बाद आप जो है फरीदाबाद, गुडगाओं, मेवात जो है, रोहतक सोनीपत, रिवाडी, जजज़र पानिपत, पलवल और महिन नगर, भीवाणी, जीन्द करनाल ये सब है, राजस्थान के भारतपूर और अलवर है, तो ये सब है तो अगर यूपी में देखेंगे आठ में से यूपी से कुश्चन है ये तो अलीगड जो है, नहीं है तो वही पुछा गया तक कौन सा नहीं है सी इसका राइड एंसर हो जाएगा मैप आपको दिखा दे रहा हूँ, किधर की बात हो रही है ये इधर आ जाईए, देखिए ये वाला छित्र है आपका इसी की आपर बात हो रही है ठीए, चलिए, बहुत छोटा है इसमें चलिए, नेक्स्ट कोशन देखते है देखिए, नेक्स्ट जो कोशन है बुंदेल खंड नामक छेत्र निमनलिखित किस सीमा के अंतरगत आता है तो मैंने अभी आपको बताया मैप के द्वारा के जो है मद्यपर्देश का जो सीमा है उसमें मद्यपर्देश के दोस्तो 13 जनपद है, 7 जो है UP के हैं, जिसमें इसके तीन संभाग है, इसमें आपके दो संभाग है चित्रकुट और जहांसी, तो सब आपको बताई दिया है तो यहाँ पर यह मैप भी दिखाने के जुरूत नहीं है नीचे टांग के पास आएंगे तो आपको पता चले जाएगा तो यहाँ पर राइट इन संभाग हो जाएगा B नेक्स देखिए, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर है अब आजाईए, देखिए जो सीमा पर है इन में से अगर आप देखेंगे तो बलियां से आप पकड़ लेंगे लेकिन आपको मैप लेके आते हैं ठीक है देखिए मैप में अगर आप देखें मैप में अगर आप देखें तो बिहार कहा है यूपी के इधर है तो इसके जो पास में है कौन-कौन से है तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पर यूपी क्या है आठ जो है राज्यों के साथ मैंने प्रिवियस वीडियों में बदाया कि आठ राज्यों और एक जो है केंसासिस परते सी एन दिली इनके साथ जो सीमा साजा करता है तो अगर आप देखें कि कौन-कौन से यहाँ पर जो राज्य है जो बिहार के साथ सीमा बनाते है तो अगर आप देखें कि पहला तो सोनभद्र हो जाएगा दूसरा चंदौली हो जाएगा और आपका दिवरिया हो जाएगा और यहाँ पर आपका जो है दिवरिया के बाद छोटा से लिखा हुआ है कुशिनगर और आपका महराज गंजी यानि आपके जो है साथ जो है seven जो है वो सीमा साजा करते हैं बिहार के साथ यूपी का बिहार 7 जन्पद या जिला कह लिजे तो इन options में से जो दिया था वो बलिया दिया था बलिया काफी आसान option है कई लोग जान जाते हैं लेकिन याद रखेगा गाजी, पुर, चंदौली, सोन भदर, बलिया, देवरिया, कुशिनगर और महराजगन ये सब ही यूपी बिहार के सीमा साज़ा करते हैं चलिए next question देखते हैं निम्नलिकित में से कौन सा देश उत्तर प्रदेश राज्ये के साथ अंतराश्टी ये सीमा साज़ा करता है ये सब को पता है, नेपाल है, ठीक है नेपाल दोस्तों जो है यह सीमा साजा करता है नेपाल के साथ प्रिबियस वीडियो में आप गोता है था साथ जो है वो जो है आपके जो जीले है यूपी के वो दोस्तों जो है सीमा साजा करते हैं उनको मैं दिखाऊंगा अभी मैप पे ले चलते हैं को साथ याद रखेगा ठीक है चलिए देखिए नेपाल कहां है यहां है यहां आपका नेपाल है यह यूपी का वर्डर खतम होता है तो इससे जो लगने वाले जो मतलब जीले हैं वो कौन-कौन से अगर पहला देखिए तो यह है पीली भीत दूसरा जो है खीरी या फिर कहीं लखिमपुर खीरी ठीक है उसके बाद आपका क्या है बहराईच क्या है बहराईच फिर क्या है स्रावस्ती ठीक है क्या है स्रावस्ती फिर आपका है बलरामपुर फिर क्या है सिधार नगर फिर आपका सिधार नगर और फिर इधर आपका क्या है महराज गंज महराज गंज का याद रखेगा ये बिहार के साथ ये तो राज्य है और इधर जो है नेपाल के साथ ठीक है सीमा साजा कर रहा है ठीक है तो ये दोस्तों जो है साथ है कौन-कौन से पीली भीत लखिमपुर खीरी बहराईच स्रावस्ती बलरामपुर सिधात नगर और महराज गंज तो दे देगा इसमें से कौन साथ नहीं है तो एक इनको छोड़ करके कोई और साथ मतलब तीन ओप्शन में से और एक ओप्शन हठा देगा तो इन साथों का पियाद रखिएगा मैप पेस ले लिखे आते कि कहाँ टच है ये तो आपको पता रहाँ चीए बार बार देखेंगे बार बार देखेंगे वीडियो याद हो जाएगा चलिए नेक्स्ट कोईशन देखते है नेक्स्ट कोईशन देखिए उत्तर प्रदेश का निमनलिखित में से कौन सा जिला इस राज्य के अन जिलो से घिला हुआ है मतलब ये कोईशन पूछने का मतलब भी बता दिया यानि किसी भी अन राज्य ठीक है देश के साथ सीमा साजान नहीं करता है अब ध्यान से सुनिएगा मतलब बात ये हो रही है कि कौन सा इस जिला है ये सभी कोईशन लो अर में कहीं कहीं पूछे कहीं लोअर में ही पूछा गया था दोस्तों देखे कौन सा इस जिला है जो जो ये हैं rehabilitation किसी राज्य के साथ तो आजाएए अगर आपको याद होगा तो सहारनपूर है सून के पास 100 से सहारनपूर और सौस है सूर वो है हरियानाक के पास ठीक है तो यानि कि वो तो होगा नहीं दूसरी देवरियां अभी मैंने बताया कि देवरियां बिहार के साथ सीमा साजा कर देता है तो ये भी नहीं होगा ललितपुर अगर आपको ललितपुर याद है तो नीचे जो मद्य परदेश में टांग जो था एक बार लेके चलते हैं आपको और हर्दोई है लखनो के पास तो लेके चलते हैं आपको मैप के पास ठीक हर्दोई इसका राइड एंसर होगा वैसे चलिए आपको देखिए पहले बात हुई थी किसकी सहारनपुर की तो ये देखिए हिमाचल परदेश और हरियाना के पास है तो ये तो होगा नहीं दूसरी बात हुई थी ललिदपुर ललिदपुर देखिए MP का यही तो छेतर है ये अभी मैंने बत किया साथ जो है जो जीले है उनीक अंतर हर्दोई आईए आपके लखनों के पास उन्नाओं के पास ठीक है तो इसी में घीरा हुआ है ये किसी राज्य या फिर देश के साथ सीमा साजा नहीं करता है तो यही इसका राइडेंसर हो जाएगा ठीक है तो चलिए कोशन के पास तो दिखे इसका रृट इंस रहो जागा, हर दोई सी, चलिए, next question next है, उत्तर प्रदेश का निम्न इनमे से, कौन से जिले की सीमा मद्ध प्रदेश के साथ साजहा नहीं करती है मैंने उत्तर पहले तो वह बुदधेल खंड वाला कौन सा जिला है जो किसके साथ साजा नहीं करता है मद्यपर्देश के साथ तो इनमें से कोई होगा जो मद्यपर्देश साजा नहीं करता है तो पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन जो है कहां कहां पर है तो अलीगड जो है ये अलगी डिरेक्शन में है यह आपका हरियाना के पास अगर मैप देखेंगे तो उधर है तो अगर बात करेंगे तो यह हमको सीधे सीधे पता चाले यही राइडेंसर होगा लेकिन फिर भी हम आजाते हैं मध्य परदेश के सीमा साजा करने वाले राज्यों के पास तो मैप पे चलते हैं याद कैसे होगा यह याद होगा बार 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 देखने से देखें यहाँ पर अगर बात किया है तो मध्य परदेश है यह यहाँ से आपको पूरा मध्य परदेश सीमा साजा करता है तो इसमें जो options दिये थे एक तो मिरजापुर दिया था प्रियाग राज दिया था जिसको आप इलहाबाद करते हैं ठीक है और अलीगड देखिए अलगी डायक्शन में है अलीगड जो है इधर है तो MP जब इधर ही है तो अलीगड आप्शन में कहां हो जाएगा वही राइड एंसर इसका हो जाएगा ठीक है एक साइध ऑप्शन यहाब छुड़ गया था इटावा यहाँ पर ठीक है तो यह इटावा देखिए यह भी साजा कर रहा है MP के साथ ठीक है तो वहाँ पर अलीगड हो जाएगा जो की अपके हरियाणा से पास में है ठीक है या पिर कहिए कि सीमा साजा कर रहा है ठीक है अधिक राज्यों को पर्स करती है मतलब सबसे यह जादा राज्यों को छूती है निमनलिकित में से कौन सा राज्य इनमें सामिल नहीं है तो अगर आप यूपी में दिखेंगे तो MP जहारखंड हो गया उतराखंड हो गया तो यहाँ पर दोस्तों जो है उरिशा जो राज् सा सीमा सजा करती है और नाम कुछ इस प्रकार है उतरा खंड हो गया मद्य पर्दिस हो गया जार खंड है तीन को अटा दिये है एक आपका जो हिमाचल पर्दिस हो जाएगा दिल्ली आपको अटा दिये हैं हरियाना हो जाएगा क्या हो जाएगा हरियाना हो जाएगा आपका होई क्या, 36 गड़ हो जाएगा, ठीक है, और बिहार जारखंड, तो जारखंड उप्षन में है यह बिहार, यानि तीन यह उप्षन में चार यह, तो इनके साथ दोस्तों यह सीमा सजा करते हैं, तो उडिसा अलगी यह हो जाएगा न, यह तो आपका वेस्ट बंगाल क की तरफ हो जाएगा, मैप में, ठीक है? तो D इसका रेज इसर हो जाएगा, उडिसा. नेश्ट बात करेंगे, निम्न प्रकारों की मिट्टी में से किस एक की बुंदेल खंड च्छेतहर में प्रमुखता है, इन मिट्टीों में से कौन सी मिट्टी है, जो बुंदेल खंड म जादा पाई जाती है प्रमुक्ता है तो देखिए हर प्रकार की मिट्टी अधिकतर जगा पर आपको मिल जाएगी लेकिन ये मिट्टियों से आप कोश्चन आ गया भागली छेत्रवल खतम हो गया तो ये पुछा गया था यूपी PCSJ में ये आपका 266 का कोश्चन है तो दोस दूसरा मार मिट्टी ठीक है याद रखेगा और जो पाई जाती है वो आपकी जो है बुंदेल खड में दो प्रकार की मिट्टी पाई आते एक जो है काली और एक लाल मिट्टी ठीक है और जो लाल वाला होता है इसको दोस्तों जो है राकर और इसको क्या क्या करते हैं इसक मुーン में इसको विभक किया जाता है राकर में और यरुआ ठीक है लाल वाली मिट्टी को तो दोनों पाई आती है इनमें से काली पास मिट्टी रैट एंसार होगा ओप्शन के शाब से ठीक है लेकिन इसकी जो इसमें अगर बात किया काली वाले में बात करेंगे काली वाले में तो काबर जो मार है इसमें दोस्तों जो है पानी को होल्ड करने की या फिर कहें पानी को धारण करने की जल को धारण करने की सकती जादा होते है उत्पादक्ता भी जादा होता है लाल में दोस्तों जो है इसमें कम होता है चमता और उत्पादक्ता भी कम होता है ठीक है और इसमें भू कटाव भी बहुत अधिक होता है ठीक है तो ये सब पॉइंट्स याद रखेगा नदियां जब उपर से नीचे आती है तो अपने द्वारा जो पत्थर होते हैं कुछ भी पहाड़ होगे इसको काटते हुए तो कंकडीली मिट्टी इसको कहते हैं तो आपको option पता चल गया, ये किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, तो कंकडीली या पत्थरीली इसको कहते हैं, ठीक है, तो जो भावर है, भावर छित्र, उसी को कहते हैं, जो नदियां तोड़ फोड़ के पहाड़ काथ तोड़ा उगड़ा है, फिर कहिए पत्थर उथ पाई जाती है, ये कहाँ पाई जाती है, उत्तर प्रदेश में, तो लाल मिट्टी पूछा जा रहा है, तो मिर्जापूर जहासी का जो छेत्र है, उसमें दोस्तों पाई जाती है, लाल मिट्टी जो है, अधिक्तम जो पाई जाती है, वो options में से जो है, आपका इसे option में मिर्जापूर है जहां सी है तो इसको लगा दिया सोन भद्र हो गया और चंदावली यह जो बिंध का छेत्र है इसी में के दोस्तों में आलगभग में आपको मिल जाएगा चंदावली तो यहां पर दोस्तों अधिक्तम यह पाई जाती है ठीक है इसमें क्या होता है यह चटानों के जो बिद्ध चटान इसके टूटने फूटने से बनते हैं और इसमें दोस्तों जो कमी होती है वो नाइट्रोजन, फासफोरस और चूना यह जैव जो ततों है इसकी कमी है और लौह जो अधिक्ता ज़्यादा होता है इसलिए लाल मिट्टी होता है लौह ज दोस्तों जो है वो 18 है याद रखेगा उत्तर प्रदेश में ठीक है तो यह कीन मंडलों में पाई याते पूछा जा रहा है लवण प्रभावित तो यह पाई याती है आगरा और अलिगर्ड तो अलिगर्ड में जो क्या बता है ताला बनता है तो ऐसे याद के लिए ताला लोए काई बनाएंगा ना ठीक है तो यह याद रखेगा आगरा और अलिगर्ड जो जगा है यहाँ पर दोस्तों जो है क्या होता है बांगर मिर्दा वाला यह छित्र है अगर कहें तो बांगर क्या होता है बांगर दोस्तों जो होता है वो मिट्टी खराब हो जाती है यान राइबरेली, सुल्तानपूर, प्रताबगड, जौनपूर, इलहाबाद की जगह है वहाँ पर अब उसर भूमी है, बांगर भूमी हो लिए नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित स्थानों में वर्षा रितु में कहां सरवाधिक वर्षा होती है सबसे ज़्यादा वर्षा पुछा जारे कहां होती है तो इसमें तो गोरकपूर है, यहाँ पर दोस्तों सरवाधिक वर्षा होती है और यह सेमी में दिया है, 184.7 सेमी में दोस्तों वर्षा होती है उत्तरप्रदेश के जो राजह पूर्वी भाग है और जानते हैं दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा वर्षा होता है और हमारे CMG का जगा भी है नेक्स्ट बात करेंगे उत्तरप्रदेश में सश्य जलवायू छेतर की संग क्या तो शश्य जलवायू जब बोलेगा ना मतलब वर्षा वला बात करें क्रिसी वर्षा तो ये जो छेतर है उसको दोस्तों ज़े नो भागों में बाटा गया है ठीक है नो भागों में एक तो भावर यह उत्तराई छेतर पस्चिमी मैदान, मध्य पस्चिमी मैदान, दच्छिड पस्चिमी, सम्सुस्क मैदान, मध्य मैदान, बुंदेल खंड छेतर और आपका ये आपका जो है उत्तर पुर्वी मैदान, पुर्वी मैदान, बिंद छेतर मतलब इनको जो है क्रिशी के हिसाब से बाटा गया है next बात करेंगे मृदा जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी होती है ठीक है कमी है उत्तरपदेश के किस जिले में पाय जाते है जिसमें पोटास की कमी होती है वो जौनपूर जिला हो जाएगा कुछ जगा है जौनपूर के आसपास का आजमगड और भी जिले है याद रखेगा आजमगड जहाँ पर पोटास की कमी होती है तो option में आजमगड भी आ जाएगा मौ भी है यह सब जो है इस मिट्टी में क्या होता है क्या पोटास की कमी होती है ठीक है तो right answer A हो जाएगा तो देखें उस तो यह set number 2 था और next वीडियो में हम आगे इसको continue करेंगे और अन्य जो है UP से related जो questions पूछेगे हैं उनको देखेंगे हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज लाइक और शेर धन्यवाद